हाँ जी।
Fibromyalgia, हाँ, Fibromyalia क्या होता है ये पहले आप थोड़ा समझेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। सो Fibromyalia में दो पार्ट है इसका, दो बेसिक पार्ट है। वन इज मेटाबॉलिज्म, आपके शरीर में भोजन कितना यूज हो पा रहा है, the efficiency of your body to actually utilize food, भोजन इस्तेमाल करने की आपके शरीर की क्षमता, ये एक आपको बढ़ाना पड़ेगा, पहला पार्ट। दूसरा पार्ट Fibromyalia में एक और पक्ष है, एक और चीज होती है जिसमें आपका लिवर फंक्शन और बोन मैरो का फंक्शन अगर सही होगा तो Fibromyalia ठीक हो सकता है। ना ये दोनों ही चीजें, ये दोनों ही चीजें जो है ना, ये Kumbhak से ठीक हो सकते हैं। जैसे मेटाबॉलिज्म है, इसका एक बड़ा सिंपल फॉर्मूला है, है ना। बिना शरीर को इस्तेमाल किए मेटाबॉलिज्म आप कैसे ठीक कर सकते हैं? If you improve the breath hold capacity by inhalation to exhalation, inhalation to hold ना, वन इज टू फोर अगर आप कर पाएंगे ना, तो आप देखेंगे कि आपका मेटाबॉलिज्म ठीक होगा। दैट मीन्स फाइव सेकेंड का इनहेलेशन करते हैं तो ट्वेंटी सेकेंड कम से कम होल्ड करने की कैपेसिटी होनी चाहिए, तो आपका मेटाबॉलिज्म उस तरीके से इंप्रूव होगा। दूसरा पार्ट है लिवर को अगर आपको रिजुवनेट करना है, अगर लिवर को रिजुवनेट करना है तो आपकी एक्सहेलेशन कैपेसिटी को बढ़ाना पड़ेगा। जैसे एक फॉर्मूला बताया मैंने, फाइव का फोर टाइम्स होल्ड आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ाएगा, but five is to one is to four is to two, five twenty ten, ten count का एक्सहेलेशन होना चाहिए ट्वेंटी होल्ड करने के बाद। अगर वो बढ़ेगा तो आपका लिवर रिजुवनेट होना शुरू होगा। दूसरा, इसके लिए हम कुछ सपोर्ट भी बता सकते हैं। जितना आपके बॉडी को एनर्जी को बढ़ा के ठंडा करेंगे ना, उतना लिवर और बोन मैरो फंक्शन ठीक होता है। तो ये दो पार्ट तो हमारे प्रोग्राम में इनबिल्ड है। तो Fibromyalia तो जा सकता है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जा सकता है। एक और तरीका है Fibromyalia को देखने का, आप जरा इसको समझने की कोशिश कीजिए कि आप एक काम करें, पेड़ का एक टहनी, एक डंडी ऐसे तोड़ लें, उसको बेंड करेंगे ना, बहुत बेंड हो जाएगा, बहुत फ्लेक्सिबल होता। उसको एक काम करें, तीन चार हफ्ते आप धूप में छोड़ दो, अब ऐसे बेंड करेंगे तो टूट जाएगा, यानी अब उसको Fibromyalia हो गया। पर गया क्या उसमें से? उसमें से गया क्या कि Fibromyalia हो गया, वाटर कंटेंट कम हो गया। तो बॉडी का वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अगर कम हो जाएगा तो Fibromyalia हो जाएगा, या शरीर पानी को रोक नहीं पा रहा। तो Kumbhak रोकना ही, रोकने का तो प्रैक्टिस है। आप सांस को रोक रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि सांस को ही रोक रहे हैं आप, आपके शरीर में कोई भी चीज रुकेगी, जल तत्व आपके शरीर में रुकेगा, जब जल तत्व रुकेगा तो Fibromyalia ठीक हो जाएगा।
और भी अप्रोचेस हो सकते हैं इसके, मगर क्या है, कितना भी मैं ज्ञान दे दूं आपका Fibromyalgia तो ठीक नहीं होने वाला। <laughs> Kumbhak करेंगे ठीक होगा। हाँ, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, तो इसीलिए हम क्या बोलते हैं, टाइम लगेगा मतलब you keep yourself in such a manner और in such a state where you are able to do Kumbhak gently, है ना। तो आपको टारगेट कितना लेना, एक साल का टारगेट लेना, वन ईयर टारगेट, एक साल का टारगेट लेना। बीच में बहुत तकलीफ होने पे ही मेडिसिन ले, मेडिसिन का ना फ्रीक्वेंसी थोड़ा कम रखें, बहुत मेडिसिन होने पे ना बॉडी रिकवर नहीं कर पाता। शरीर पे अगर हम केमिकल बॉम्बिंग ज्यादा करेंगे तो रिकवर नहीं हो पाएगा शरीर। हाँ, बहुत इनिशियली बहुत जरूरत होने पे आपको मेडिसिन लेना है, धीरे धीरे करके आप देखेंगे आपकी रिक्वायरमेंट ऑफ मेडिसिन कम होता जाएगा। फिर क्या करेंगे, थोड़ा रिप्लेस कर देंगे केमिकल को आयुर्वेदिक मेडिसिन के साथ में, वो भी हम आपको प्रोग्राम में बता देंगे, ठीक है ना। तो हम आपको वैद्य सपोर्ट भी देते हैं, फर्स्ट कंसल्टेंसी, कंसल्टेंसी होती है हमारे वैद्य की, हम आपको फ्री देते हैं। तो और भी चीजें इसमें बताई जा सकती हैं, बट यस, क्या Fibromyalgia को ठीक किया जा सकता है? हाँ, ठीक किया जा सकता है। हम्म, तो कोई भी दुखी होने की जरूरत नहीं है, मगर मेडिसिन से ये ठीक नहीं किया जा सकता, ये भी आप समझें कि मेडिसिन से ठीक नहीं होगा।
ओके।
हाँ।